तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं सीजल भागि लक्षमी के सेट पर जहां आज करिश्मा बुआ और दादी मिलकर राम जी की पूझा आर्चना कर रही है जला रही हैं दिये और हो गई है राम जी की भक्ति में लीन और इसी के साथ साथ ये गा रही है राम जी के भजन भी तो पूरे 500 साल के लंबे इंतजार के बाद आज आयुद्या नगरी में श्री राम लला की प्रान प्रतिष्टा हो गई है ये हम सब के लिए बहुत ही गर्व की बात है और आज तो पूरे देश के साथ साथ पूरा विदेश भी हर्शोल लास में डूबा है सब राम भक्ती में लीन है और ये तो आज एक इतिहासिक दिन बन जाएगा 22 जनवरी 2024 हम सब को याद रहेगा और कितने लगी है हम सब की आज हमें ये दिन देखने को मिल रहा है इतने लोगों ने इतने साकरिफाइस दी हैं आज इस दिन के लिए तो उन सब को मेरा सलाम उन स चाहूंगी कि जलाओ दीप खुशियों के आज मेरे घर श्री राम आए हैं आज योधिया में श्री राम की प्राण प्रतिष्छा हुई है उसके लिए पूरे देशवासियों को दिल से मुबारक बाद और ये हमारे लिए पूरे भारत वर्ष के लिए बड़े गौरव की बात है कि इतना भव्य मंदिर बन रहा है श्री राम के लिए तो श्री राम की जिन्दगी से प्रेरित होकर हमें भी उन जैसा बनने की कोशिश करनी चाहिए बस मेरी यही कामना है सब सुखी रहें सब स्वस्थ रहें और आपस में प्यार से रहें मेरी चौखट पर चल कर आज चारो धाम आए हैं बजाओ ढोल स्वाकत के मेरे घर राम आए हैं थैंक यू आप सभी देश्वासियों को हमारी पूरी टीम भागे लक्षमी की तरफ से इस एतिहासिक दिन के लिए बहुत बहुत शुपकामना है भगवान श्री राम हम सब पर अपनी कृपा दृष्टी बनाए रखें और हम सब ऐसे ही आगे बढ़ते रहें प्रगती करते रहें देश भी प्रगती करता रहें और हम सब खुशी खुशी एक साथ रहें जैश्री राम हम तो लेकर आते हैं आपके लिए 24-7 एंटर्टीन्मिट तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है आप इससे लाइक करें कमेंट दे के अपनी राइज ज़रूर दे और ऐसे ही एक्स्लूजिव कंटेंट के लिए हमारी चानल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप येही वीडियो फेजबूक पर देख रहे हैं तो हमारे फेजबूक पेज़ को फॉलो ज़रूर करें नाम तो अब सब जानते ही हैं ना सास बहु और पेटियां जहां हम लेकर आते हैं सिर्फ और सर्फ एंटर्टेन्मेंट की गुड निव्स